जेहिंद एवर्योन मैं आखी लवस्ती स्वागत करता हूँ आपका इस नई वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं इंडियन न्यूज आउटलेट दा इंडियन एक्सपेस में छपे इस टॉपिक के बारे में वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूशन चाहूँगा सवाल है पाकिस्तान ने डेफॉल्ट होने से बचने के लिए किस कंट्री को अपना कराची पोट बेचने के लिए कहा है ओप्शन है आपके A, UA, B, Singapore, C, China, D, Oman इस question का उत्तर आप मुझे comment section में दे सकते हैं बाकी का वीडियो के end में आपका इसका correct answer में दे दूँगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं इस news outlet में क्या लिखा है इसके बारे मैं बात करते है इसमें लिखा है PM rights to G20 countries Let African Union be a member to मतलब इस वार का जो G20 summit है आपको भी पता है इसे इंडिया host कर रहा है तो इस वार का G20 summit में इंडिया दो important topic के बारे में ज़्यादा discuss करने वाला है उसमें से एक topic है कि global politics को कैसे rebalance किया जाए इंडिया के बिदेश मंत्री जैसंकर प्रशाद ने ये भी लिखता है Rise of Africa, key of global rebalancing Because African continent एक ऐसा continent है जिसके बारे में overall world कोई बात नहीं करता है इसी के चलते इंडिया ने इस वार के G20 का जो main agenda है इसको यही रखा है कि African Union को कैसे world widely connect किया जाए geopolitics में एक important role play करवाया जाए Because African Union एक neutral role play करने वाली है geopolitics में Because उसको किसी भी country से कोई ज़्यादा interest जुड़ा हुआ नहीं है इसी के चलते इंडिया ने सभी G20 leader countries को यह लिखके भेजा है कि इस वार African Union को या तो हम G20 का part बनें या फिर उसको काफी सारे assurance दें Now अब यहाँ पर यह सोचेंगे जब वर्ड अफरीका के बारे में नहीं सोच रहा है तो इंडिया ऐसा क्यों सोच रहा है देखिए Wikipedia की एक report के अनुसार अफरीका में 54 countries है Overall में लाके And इनकी जो population है यह 1.31 billion है 2019 के data के according और इसकी जो GDP है वो 3.14 trillion dollar है Means इन nominal term में अगर बात करें तो इंडिया से यह काफी ज़्यादा पीछे नहीं है इंडिया की जो population है यह around 1.14 billion के around है इंडिया की जो GDP है वो 3.75 trillion dollar है तो nominal term में अफरीका इंडिया से काफी ज़्यादा पीछे नहीं है कई सारे expect ये भी मानते हैं कि 2050 तक जो अफरीका है इसकी GDP 29 trillion dollar के आसपास पहुँच जाएगी इसी को tackle करने के लिए इंडिया भी 2050 तक अपनी GDP 30 trillion dollar के around पहुचा लेगा ऐसा एक estimate लगाया जा रहा है तो वर्ली अफरीका काफी ज़्यादा important country है क्योंकि अफरीका में कोई ऐसी problem नहीं है जहां पर उनकी जो population है ये कही decline कर रही हो जैसा European countries में हो रहा है कि वो developing होने के बाब जूद भी उनकी जो population है वो decline कर रही है तो अफरीका में ऐसा कोई issue नहीं है और अफरीका एक neutral country बनके काफी सरे geopolitical situations पर एक proper अपनी राय दे सकता है इसी के लिए इंडिया अफरीका के लिए ये stress ले रहा है इस वार G20 समित में अफरीका को या तो G20 के G21 का फार्ट बना दिया जाएगा या फिर उसके लिए काफी ज़्यादा assurance मिल जाएगी अब आप कहेंगे इंडिया इतना सब अफरीका के लिए क्यों कर रहा है वाल्ड में इतनी सारी countries है जो अफरीका के लिए कुछ नहीं कर रही है पर इंडिया ऐसा क्यों कर रहा है तो देखें मैं आपको simple सब्दों में अर्थिये बता दू कि geopolitics में कोई भी country किसी की भी help नहीं करती है जब तक उसका एक खुद का interest ना हो यहाँ पर इंडिया का भी है इंडिया का interest है कि वो अफरीका continent के साथ एक free trade agreement sign करना चाहा रहा है The Economics Time का यह article है India open to FTA negotiations bilaterally or individually with Africa Puse Goel यहाँ पर इंडिया एक free trade agreement को expect कर रहा है अफरीका के साथ आने वाले time के लिए Because यह इंडिया को एक बड़ी market में अपने कदम जबाने के लिए काफी ज़्यादा important रहेगा क्योंकि आपको भी पता है कि अफरीका एक बहुत बड़ा continent है और यहाँ पर इंडिया प्रोडक्स की काफी ज़्यादा मांग भी है अब यहाँ पर आप यह कहेंगे कि क्या इंडिया केवल अपने स्वार्थ के लिए अफरीका से सारी चीज़ा कर रहा है जी बिल्कुल नहीं ऐसा नहीं है कि केवल हम free trade agreement के लिए ही इनके साथ collaboration कर रहे है बट इसके अलावा भी इंडिया और अफरीका ने 2023 में एक F इंडेक्स नाम की military exercise भी करी है जिसमें frequent continent के सभी जो countries हैं इनके इनके जो military army हैं जनरेल हैं इन्होंने इंडिया के साथ military exercise करी है आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से काफी कुछ समझ में आया होगा एंड वीडियो की सुरुआत में जो मैंने आपसे question पूछा था कि पाकिस्तान किस country को अपना port बेच रहा है तो उसका answer है answer A UAE यह आप article देख सकते हैं दबीग का जिसमें लिखा है धन्यवाद जैन जैवारत